Hello Leos, welcome. So ये है आपकी राशि के बारे में फॉर july 2020 क्या कहते हैं tarot cards in terms of your love life, career life and in general. So Leos, again आ गए आपके कार्ड्स। आपकी पर्सनालिटी को देखकर गिव अप नहीं करेंगे, हार नहीं मानेंगे, लड़ते रहेंगे एंड जो कुछ भी हो जाए भाई हम तो हार नहीं मानेंगे। आ गए आपके फिर से कार्ड आ गए will power वाले। You know कई बार मेरे को लगता है लियो की जब राशि आती है मैं सेम ही चीज़ कहती मिलती हूँ, आप हार नहीं मानोगे, आप गिव अप नहीं करोगे, आप बहुत अच्छे से कर रहे हो, आप बहुत अच्छे से लड़ रहे हो, you are a very strong zodiac sign. And मेरी I guess लियो की राशि स्टार्ट ही ऐसे होती है। मैं क्या करूँ, मैं टैरो कार्ड्स के सामने लियो राशि का नाम लेती हूँ, आ जाते हैं कार्ड्स, जो है सो है, क्या कर सकते हैं। सो लियो, सो आपकी राशि के कार्ड्स आ गए हैं। द सिक्स ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड्स आ गया, सेवन ऑफ वॉन्ड्स है सॉरी। सो ये कार्ड कहीं ना कहीं बताता है कि आप ज़िंदगी के ऐसे एक पड़ाव पर हो जहाँ पर शायद से आपके पार्टनर आपसे इस वक्त में कम्युनिकेशन उतना अच्छे से नहीं कर रहे हैं, क्योंकि आपके पार्टनर का कार्ड ना ऐसे है कि भैया मैं तो सब छोड़ छाड़ के जा रहा हूँ, सब कुछ परफेक्ट है, अच्छा चल रहा है, मेरा मन नहीं कर रहा बात करने का, कुछ तो हो गया, मेरा मन नहीं है। तो you know all this things have happened Leos, ये दिखता है। इस वजह से ना रिश्तों में तनाव भी बना हुआ है, स्ट्रेस भी बना हुआ है, लेकिन फिर भी हमारे लियोस हार नहीं मानते। <laughs> सो लियो, आपकी इस मंथ में चीज़ें थोड़ी सी ऐसी हैं कि स्ट्रेस है, रिश्तों में तनाव बना हुआ है एंड कोई ना कोई चीज़ को लेकर ना सिचुएशन ऐसी है कि आप शायद अपने पार्टनर को बोल रहे हो कि कहीं ना कहीं मेरी बात समझो, बात करो, अंडरस्टैंड करो, बट वो चीज़ ऐसी हुई पड़ी कि आपके पार्टनर आपका पर्सपेक्टिव समझ नहीं पा रहे हैं। तो आपके पार्टनर को स्पेस चाहिए, स्पेशली अगर आपके पार्टनर कुछ ना कुछ वाटर साइन से रिलेटेड हैं, कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसीस हैं, या तो अगर दो नंबर बॉर्न है, सेकंड को बॉर्न है अगर, फॉर एग्जांपल दो तारीख, ट्वेंटी नाइन्थ, और क्या हो गया twenty, two zero twenty, something related to two number related भी हैं, तभी भी उनके मूड स्विंग्स या इमोशंस इस मंथ में ज़्यादा हो सकते हैं। सेवन भी हो तब भी, सेवन की फैमिली से हो तब भी। तो समवेयर लियो, अब चीज़ ऐसी हुई पड़ी है ना कि मुझे प्यार तो दिखता है, वो चिंता मत करो, प्यार है, मोहब्बत है, दोनों तरफा मोहब्बत है, तो वो तो बढ़िया बात है, प्यार पक्का है। लेकिन अब ये प्यार में क्या हो गया ना, दरारें आ गई हैं बीच में, तो वो झगड़ा और जो वो गंभीर बातें चल रही है उस वजह से प्रॉब्लम है। बट स्टिल ऑल ओवर मैं कहूँगी कि जो मेन प्रॉब्लम ये है कि कोई ना कोई ऐसी सोल्यूशन है जिसका आप, कोई ना कोई ऐसी प्रॉब्लम है जिसका सोल्यूशन नहीं मिल पा रहा है लियोस, उस वजह से दिक्कत है। कई बार ऐसा लगता है कि अभी तक मैंने जितनी राशियों में बोला है, समवेयर कई बार ऐसा हो जाता है कि कई बार प्रॉब्लम्स चल रही होती हैं, इश्यूज चल रहे होते हैं, बट वो फिर ठीक हो जाते हैं। सो माइनर इश्यूज होते हैं ना, I think ये हर रिलेशनशिप का एक हिस्सा है, पार्ट है, बट प्रॉब्लम उधर आ जाती है कि भाई कब तक ये लड़ाई कितनी लंबी चलेगी, ये माइनर है, कब बात करेंगे, तो वहाँ पे ना इंसान फिर परेशान हो जाता है।
तो इसलिए वहाँ पे चिंता बढ़ जाती है। So all over that. So अभी तक जो हमने तीन कार्ड्स को देखा है, समझा है कि आप लियोस कहीं ना कहीं परेशान हो, स्ट्रेस में हो, एफर्ट ले रहे हो, दुनिया आपके अगेंस्ट है, शायद पर्सन भी आपके अगेंस्ट है, आपको कोई समझ नहीं पा रहा, लेकिन फिर भी आप अपने प्यार के लिए लड़ रहे हो। एंड I feel Leos, ये मैं बहुत बार कह चुकी हूँ, अभी भी कह रही हूँ, मेरे को कुछ ना कहना, जो कार्ड्स में आया मैं वही कहती हूँ, तो ये मुझे दिख रहा है। बाकी उसके बाद में this is the energy for you. लेकिन क्या है ना, आपके पार्टनर उतना एफर्ट नहीं ले रहे हैं रिश्ते में, because आपके पार्टनर कह रहे हैं भाई मेरे को नहीं पता, मेरी ना नहीं अगर सोल्यूशन मिल रहा तो मेरे को अकेला छोड़ दो, या वो किसी बात से गुस्सा हो गया और बात नहीं कर रहे, और आप उनको मनाने की कोशिश करो, समझाने की कोशिश करो, बट द पॉइंट इज़ रिश्ते में जितना एफर्ट आप ले रहे हो उतने आपके पार्टनर रिश्ते में एफर्ट नहीं ले रहे हैं। भले ही वो प्यार करते हो बट वो एफर्ट नहीं ले रहे हैं। This is what is seen Leos अभी तक जो मुझे दिख रहा है। बाकी अभी बहुत ही कोई बड़ी प्रॉब्लम चल रही हो तो कहीं ना कहीं ये मंथ में कहीं ना कहीं किसी प्रकार का स्ट्रेस दिखता है, बिकॉज द टावर के कार्ड्स। अब टावर का कार्ड क्या कहता है, अगर मान लीजिए आपके पार्टनर ने आपको कह दिया कि मेरे हिसाब से, मान लो गुस्सा होके भी कह देते हैं, कई बार सीरियसली कह देते हैं, कई बार सिचुएशन ऐसी हो जाती है, तो मैं सब लियोस के लिए नहीं है, चिंता में मत पड़ जाना, कुछ लियो के लिए हो सकता है जिनकी सिचुएशन कुछ इस प्रकार चल रही हो पहले से कि भैया रिश्ते का कोई सोल्यूशन नहीं मिल रहा, कुछ समझ नहीं आ रहा, आपके पार्टनर ने गिव अप कर दिया, आपके पार्टनर बार बार बोल रहे कि मेरे को रिश्ता एंड करना है, बात नहीं कर रहे, आपको रिस्पॉन्स नहीं कर रहे हैं, तो ये कार्ड्स कहते हैं कि मे बी जुलाई मंथ में उस रिलेशनशिप को लेकर एंडिंग्स हो सकती हैं, बिकॉज ये द टावर का कार्ड आया है। तो कोई बात डेस्टिनी के, और ये बात डेस्टिनी होगा तो आप खुद को या अपने पार्टनर को ब्लेम मत करना, ये डेस्टिनी करेगी। जैसे हम कहते हैं ना कि कुदरत अब इसे स्वीकार नहीं कर रही है, कुछ ना कुछ कुदरत की जब एंडिंग्स आती है तो उसे स्वीकार करना पड़ता है। तो अगर बाय डेस्टिनी पीछे से ही ऐसा हो रहा है लियोस की कोई रिश्ता ख़त्म हो रहा है, कोई रिश्ते का वर्कआउट नहीं हो रहा, तो उसको वैसे ही स्वीकार करना सजेस्टेड है एज पर टैरो कार्ड्स, क्योंकि आपका उसमें कोई कंट्रोल नहीं होगा, वो बाय डिवाइन प्लान होगा, तो उस पर ट्रस्ट कीजिएगा, उस पर भरोसा कीजिएगा। एक तो ये चीज़ पहलू सजेस्टेड है। अब जिनके लियोस के छोटे मोटे झगड़े हो रहे हैं, इतनी प्रॉब्लम नहीं है, ठीक ठाक चल रहा है, बट थोड़े बहुत इश्यूज हुए पड़े हैं, मिसअंडरस्टैंडिंग्स हो गई हैं, उनके लिए फिर भी मैं कहूँगी जुलाई मंथ बहुत रिकवरी वाला नहीं है, इसे शांति से ही निकाल दे, बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशन ना रखें तो अच्छा है। तुम कहते हैं ना एक चुप सौ सुख वाली बात है, तो आपने चीज़ों को ज़्यादा बढ़ाना नहीं। आपके पार्टनर को अगर टाइम चाहिए तो बोलो भाई तू अपना सारा टाइम ले ले, जब तुम्हारा दिमाग ठंडा हो जाएगा, शांत हो जाएगा तो हमसे बात करना, नहीं तो just take your time. So अपने पार्टनर को थोड़ा सा स्पेस दें, टाइम दें, वो ज़्यादा अच्छा है लियो। सो उन पर प्रेशर ना डालें, बिकॉज वो फिर भड़क के कह देंगे कि भाई ठीक है मेरे हिसाब से कुछ नहीं। तो इमोशनली काफ़ी डिस्टर्ब मुझे दिख रहे हैं आपके पार्टनर। तो जुलाई मंथ में मैं किसी प्रकार की रिकवरी नहीं कह सकती हूँ। प्यार मेरे को दिखता है, दोनों को ही तकलीफ हो रही है, दोनों की ही अटैचमेंट है, दोनों तरफा इमोशंस है, बट कोई सिचुएशन कॉम्प्लिकेटेड ऐसी है जिस वजह से जुलाई मंथ में इतनी जल्दी वो इमोशनली रिकवरी जल्दी नहीं दिखती है। So I have to say Leos कि थोड़ा सा पेशेंस रखना होगा। रेस्ट अगर हम बात करें कि आपके लिए ऑल ओवर थोड़ा सा करियर पहलू को देख लें, बिकॉज मेरे जो लियो करियर लवर्स हैं वो आ जाएंगे कि मैम अपने करियर के बारे में नहीं बताते, आप करियर के बारे में नहीं बताते हमें। सो, <laughs> ये उनके लिए फॉर करियर रीडिंग। सो यहाँ पे आपके लिए कार्ड आया द स्टार का कार्ड है। ये काफ़ी अच्छा कार्ड है। ये कार्ड बताता है कि करियर में लियोस की ज़िंदगी में पॉजिटिविटी आएगी, इम्प्रूवमेंट आएगी। सो अच्छी सी होप, प्यारी सी होप बनाए रखें, चीज़ें इम्प्रूवमेंट में हो सकती हैं। अगर काम नॉर्मल चल रहा है तो नॉर्मल रूटीन का चलेगा। आपके काम में मेरे को बहुत ज़्यादा स्ट्रेस आता हुआ नहीं दिख रहा है। कोई एग्ज़ाम, कोई प्रोजेक्ट, कोई जॉब इंटरव्यू देना चाहते हैं, कोई प्रमोशन की उम्मीद करें, तो सारी चीज़ों में ना धीरे धीरे इम्प्रूवमेंट, पॉजिटिविटी दिखती है, ब्राइटनेस है। तो उम्मीद और हार्डवर्क करते रहें। काम में सक्सेस, ग्रोथ, पॉजिटिविटी, होप मुझे दिख रही है। अब आपको पता है कि आप कौन से लेवल पर है और क्या चाहते हो, तो जो ये आपकी जर्नी है कुछ पाने की, तो जुलाई मंथ में उन चीज़ों में रिकवरी हो सकती है। सो करियर और फाइनेंशियली पॉजिटिविटी दिख रही है, तो इट्स इंटरकनेक्टेड। सो चाहे एग्ज़ाम हो, पढ़ाई हो, इंटरव्यू हो, जॉब हो, एवरीवेयर समवेयर थोड़ा सा बेटरमेंट, पॉजिटिविटी, होप अच्छी दिख रही है। So it is a good card of course. For career wise I see Leos की आपकी लाइफ में कहीं ना कहीं थोड़ा सा हमने एसी को थोड़ा बंद किया है लियोस। सो ये दिखता है। सो करियर वाइज कहीं ना कहीं अच्छी इंप्रूवमेंट एंड पॉजिटिविटी दिखती है लियोस आपकी लाइफ में। So that is a good thing. वहीं अगर बात कर लें कि आपके लिए डिवाइन गाइडेंस कार्ड क्या है, as per tarot all over vibe क्या है, तो यहाँ पर कहीं ना कहीं ना फिर से आ तो गया है आपके लिए टू ऑफ कप्स का कार्ड। ये डिवाइन मैसेज तौर पे बताता है ऑल ओवर वाइब के तौर पे कि कहीं ना कहीं आपकी इच्छा है आपके पार्टनर से बात करने की, कम्युनिकेशन करने की, पॉजिटिविटी लाने की। सारी कार्ड्स को अगर मैं कंबाइन करूँ विद दिस कार्ड, सो ये कार्ड कहीं ना कहीं बताता है लियोस कि आपकी लाइफ में in this month of July आप कहीं ना कहीं अपना बेस्ट ट्राई करोगे कम्युनिकेशन करने का, अपने पार्टनर से बात करने का। और कुछ लोग एक पार्टनरशिप तौर पे भी बिजनेस स्टार्ट करने की इच्छा रख सकते हैं, या कुछ कपल्स कहेंगे कि हम अपने पार्टनर के साथ अगर बिजनेस करना चाहें तो, तो इस तरीके के न्यू वेंचर्स को भी स्टार्ट किया जा सकता है। दोनों पार्टनर्स मिलके कुछ प्लान कर सकते हैं, उस प्लान को एग्जीक्यूट कर सकते हैं और साथ ही साथ पूरी इच्छा रखेंगे कि ये रिकवरी इस रिलेशनशिप की हो जाए, अगर कोई प्रॉब्लम है तो ऐसी इच्छा, ऐसी गाइडेंस दिखती है। सो, वैसे लव लाइफ हो, करियर हो, ऑल ओवर लियोस का जुलाई मंथ में करियर थोड़ा बेहतर और पॉजिटिव दिख रहा है, अच्छी होप दिख रही है। हो सकता है उनके पार्टनर उनको सपोर्ट कर रहे हों करियर में, जो मैरिड कपल्स हैं कहीं ना कहीं ये सारी चीज़ें भी दिखती हैं। बाकी जो मैंने पहले रिलेशनशिप के लिए कहा, अगर किसी का कम बैक का इंतज़ार कर रहे हैं तो वहाँ पर पॉसिबिलिटी थोड़ी सी कम दिखती है बिकॉज द टावर कार्ड का कॉम्बिनेशन है। तो ये सारी चीज़ें ना आपके लिए दिखती हैं लियोस।
रेस्ट छोटी मोटी प्रॉब्लम्स हों तो मैं ये मंथ को आपके लिए बहुत ज़्यादा हाईली रिकवरी मंथ नहीं कह सकती हूँ। अभी भी टाइम है, आपके पार्टनर आपसे अच्छे से बात करें, अपनी फीलिंग्स को एक्सप्रेस करें। उनके दिल में भी प्यार है, आपके दिल में भी प्यार है, लेकिन कुछ बातों का ईगो या कुछ बातों का गुस्सा अटक गया है जिस वजह से रिश्तों में बात नहीं हो पा रही। ये तो अभी तक हमें कार्ड से दिखता है। रेस्ट अगर हम आगे बात करें कि आपके लिए डिवाइन गाइडेंस कार्ड क्या है, तो मैं क्या बताऊं लियो, इतना प्यारा गाइडेंस कार्ड आया आपके लिए। ये कार्ड कुछ ऐसा कहता है, उल्टा दिखेगा आपको शायद अभी, तो इमेज देख लो, इमेज तो समझ जाओगे। सो यहाँ पे लिखा है surrender to rest and sleep. To prevent burnout, slow down, honour your need for quiet time and peaceful sleep to rejuvenate your mind, body and spirit. तो इसका मतलब कुछ इस तरीके से है कि लियो स्पेशली एक ऐसा ज़ोडिएक साइन है जो अपनी ज़िंदगी में बड़ी मेहनत करता है, बहुत कुछ देखता है, हार नहीं मानता। So it is a very energetic and an active body mind in Leo. So चाहे उनका लव लाइफ हो, करियर हो, बड़ी मेहनत करते हैं। हम लियोस को एक लेज़ी नहीं कह सकते, इन्हें गुस्सा भी जल्दी आता है, ये एजिटेटेड भी जल्दी हो जाते हैं, इनके अंदर पैशन भी बहुत ज़्यादा है। तो ज़िंदगी में ये बहुत बार कम समय में बहुत सारी चीज़ें हासिल करना चाहते हैं। सो, आपके लिए divine guidance card for July month में ये आया है कि कहीं ना कहीं आपके लिए रेस्ट और स्लीप भी बहुत ज़रूरी है। तो जुलाई मंथ में जो आपके आसपास में स्ट्रेस, और हम कहते हैं ना हम हमेशा ऐसे रहते हैं, मतलब हमारी बॉडी हमेशा टाइट रहती है कि you know ऐसा क्यों नहीं हो रहा, वैसा क्यों नहीं हो रहा, ऐसा होना चाहिए, ये क्यों नहीं हो रहा। सो हम हमेशा एकदम फाइटिंग मोड में ही रहते हैं। सोते भी हैं तो ना ओवर थिंकिंग करते रहते हैं, यार ऐसा क्यों नहीं हो रहा, वैसा क्यों नहीं हो रहा, ऐसा हो तो वैसा कब होगा, ऐसा होगा तो मैं ऐसा कहूँगा, ऐसा नहीं हुआ तो मैं ऐसा करूँगा। So they always planning for the future और ओवर थिंकिंग और एनालाइजिंग, तो ये ज़्यादा हो जाता है। तो कभी कभार बॉडी बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में आ जाती है। तो ये चीज़ें सजेस्टेड नहीं है। सो लियोज़ ये मंथ आपके लिए बड़ा ही स्वीट कार्ड आया गाइडेंस that says कि रेस्ट एंड स्लीप या थोड़ा सा स्लो डाउन हो जाना, हम कहते हैं ना थोड़ी सी ब्रेक लगाएं, डिटैच होएं इन सारी इच्छाओं से, इन सारी चीज़ों से, थोड़ा सा अपने आप को रिलैक्स करें, थोड़ा सा चीज़ों को सरेंडर करें एंड स्लीप एंड रेस्ट को भी प्रायोरिटी दें, वो भी आपके लिए बहुत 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 ज़रूरी है लियोज़। तो आप उसको निगलेक्ट नहीं कर सकते हैं। जैसे कि होता है ना कि नहीं नहीं मेरा काम बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर मैं एक दो रात सोया नहीं तो कुछ हो नहीं जाएगा। जैसे मैं कहता नहीं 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 मेरा मेरा प्यार भी बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं बहुत परेशान हूँ, मैं सोऊंगा नहीं तो भी मुझे चलेगा। समटाइम इट्स हैपन, कभी कभार वो चलता है। लेकिन अगर हम किसी भी चीज़ को अपने से ज़्यादा कोई चीज़ को प्रायोरिटी देते हैं, हम कहते हैं ना हम ही से तो सारी दुनिया है, मतलब हम ही से तो सारी दुनिया का मतलब कोई कुछ और ना ले ले। इट जस्ट मीन्स दैट कि नो हम अगर हैं, you know कहते हैं ना कि अगर आप हो तभी तो आ, आप ही से रिश्ते हैं, आप ही पैसा कमाओगे, आप ही सब कुछ हो, आपकी ड्रीम्स हैं। तो कहीं ना कहीं rest and sleep is a very big priority for you Leos in short. तो अपना ध्यान रखें, अच्छे से स्लीप लें, रेस्ट करें, अपने आप को ओवर स्ट्रेस्ड आउट ना करें, टेक थिंग्स ईजीली। तो मेडिटेट करें, योगा करें, ये आपके लिए सजेस्टेड है लियोस फॉर दिस मंथ। सो बताइएगा लियोस कैसी लगी आपको ये जुलाई मंथ की रीडिंग, कितना आप कनेक्ट हो पाए हो ज़रूर बताना नीचे। एंड एक और चीज़ मैं कह दूँ, <laughs> जो मेरे प्यारे प्यारे लियोज़ हैं, बिल्कुल भी नीचे कमेंट ना करें कि लियोज़ के साथ हमेशा ऐसा ही होता है, पता नहीं लियोज़ के अच्छे दिन कब आएंगे। नहीं, ऐसे मत बोलो। लियो एक अच्छा साइन है, लियो एक अच्छा ज़ोडिएक साइन है, तो अपने ज़ोडिएक साइन के आगे आप नेगेटिव नेगेटिव ना लिखें, ऊपर वाले को प्रार्थना करें। हर एक राशि, हर एक ग्रह, हर एक चीज़ कुदरत ने बनाई है। कुदरत जो भी चीज़ बनाती है वो अपनी तरफ से उसे प्रोटेक्शन, उसे उतनी ताकत, उसे उतनी गाइडेंस ज़रूर देती है। तो ऐसा कुछ नहीं कि कोई एक ज़ोडिएक साइन बहुत बुरा है और कोई एक ज़ोडिएक साइन बहुत अच्छा है। It is balance of plus and minus. So this is what I just wanted to say Leos. Just take care of yourself Leos, sleep and rest करें, आराम से अच्छा सा म्यूज़िक लगा कर आराम से रिलैक्स करें। तो ये आपके लिए सजेस्टेड है जब भी आपको टाइम मिले लियोस। रेस्ट बताना कैसी लगी आपको रीडिंग। अगर आप कोई पर्सनल कंसल्टेशन चाहते हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक अवेलेबल है, आप वहाँ से मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। Thank you so much for watching.